नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों, सामान्य अध्ययन यानी कि Gk GS के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चन की हमारी सीरीज चल रही है, इस क्वेश्चन सीरीज का हम 25वां पार्ट लेकर आए हैं। इससे पहले हम 24 पार्ट अपलोड कर चुके हैं, तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो इनको भी देख सकते हैं। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और इन क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे ताकि आपको याद करने की या फिर रटने की ज़रूरत ना पड़े। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, शेर की पूंछ वाला मकाक किस वन्य जीव रिजर्व में पाया जाता है? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं सभी को समझाऊंगा। तो दोस्तों, ये जो मकाक है ना, ये बंदर की एक प्रजाति है, ठीक है, और ये नीलगिरी वन्य जीव रिजर्व में पाया जाता है। कहाँ पर? नीलगिरी वन्य जीव रिजर्व में ये पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए, ये जो मकाक है ना, इसका मुँह है, ठीक है, इसका मुँह और पूंछ जो है ये शेर के समान होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर बात हुई है नीलगिरी की, ठीक है, तो ये नीलगिरी वन्यजीव रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। चलिए नंबर सेकंड क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में चिकित्सा शास्त्र पर किसने ग्रंथ लिखा था? तो चिकित्सा शास्त्र पर ग्रंथ किसने लिखा था? चरक ने लिखा था। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सी हो जाएगा। और उस ग्रंथ का नाम क्या है? तो आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, चरक संहिता, ठीक है, सभी लोग जानते भी होंगे चरक संहिता के रचयिता कौन है। तो चरक संहिता एक ग्रंथ है और इसके रचयिता जो हैं ये चरक हैं, ठीक है। और ये ग्रंथ जो है ये औषधि शास्त्र पर लिखा हुआ है, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो चरक हैं ये किसके समकालीन थे? तो राजा कनिष्क, ठीक है, राजा कनिष्क के दरबार में जो चरक था ये राजवैद्य था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो है ये 14 सितंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। देखिए, मैं आपको बता दूं कि 14 सितंबर कब? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा मिला था। कब मिला था? 14 सितंबर 1919 को मिला था। इसलिए हम 14 सितंबर को हर साल राष्ट्रीय हिंदी हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। यहाँ से एक और फैक्ट पूछा जाता है, ये तो बात हुई राष्ट्रीय हिंदी दिवस की। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है 10 जनवरी को, ठीक है, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नंबर चार क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के किस स्थल का स्थानीय नाम माउंट ऑफ द डेड है? तो माउंट ऑफ द डेड जो है ये मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें मोहनजोदड़ो की, तो मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? राखलदास बनर्जी ने की थी और इन्होंने 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज की थी, ठीक है। और वर्तमान में मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? तो वर्तमान में जो मोहनजोदड़ो है ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंधु नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। और जो मोहनजोदड़ो है इसको मृतकों का टीला कहा जाता है, ठीक है। ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर पाँच क्वेश्चन है, त्वचा का रंग काला या गोरा किसके कारण होता है? तो जो हमारी त्वचा है इसका रंग काला या गोरा मेलानिन, ठीक है, एक पिगमेंट होता है मेलानिन नाम का, इसी के कारण हमारी त्वचा का रंग काला या फिर गोरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर छः क्वेश्चन है, विडाल टेस्ट किस रोग के निदान के लिए प्रयुक्त होता है? तो जो विडाल टेस्ट है ना ये टाइफाइड रोग के निदान के लिए प्रयुक्त होता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जो टाइफाइड रोग है ना इसको आंत के बुखार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और ये जो टाइफाइड रोग है ये साल साल्मोनेला, ठीक है, ये साल्मोनेला टाइफी नामक बैक्टीरिया से फैलता है, ठीक है। ये बैक्टीरिया भी पूछा जाता है कि जो टाइफाइड है किस बैक्टीरिया से फैलता है, तो साल्मोनेला टाइफी नामक बैक्टीरिया से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपर्पटी एवं मेंटल को विभाजित करने वाली विभाजन रेखा को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए भूपर्पटी और मेंटल को विभाजित करने वाली विभाजन रेखा को मोहो असंबद्धता कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो हमारी पृथ्वी है इसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है, तीन परतों में डिवाइड किया गया है। पहली है क्रस्ट यानी कि भूपर्पटी, दूसरी है मेंटल और तीसरी है कोर, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि भूपर्पटी यानी कि क्रस्ट और मेंटल को कौन सी रेखा विभाजित करती है? तो मोहो असंबद्धता करती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है मोहो असंबद्धता, ठीक है। ये ऊपरी भाग जो है ये भूपर्पटी का है और यहाँ से यहाँ तक का भाग जो है ये मेंटल का है, ठीक है। और क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि जो गुटेनबर्ग असंबद्धता है ये किस किस को विभाजित करती है? तो ये मेंटल और कोर को, ठीक है। ये यहाँ तक मेंटल का हिस्सा है और यहाँ के बाद ये कोर का हिस्सा है। तो मेंटल और कोर को कौन विभाजित करता है? गुटेनबर्ग असंबद्धता रेखा, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है लेहमेन असंबद्धता। तो जो पृथ्वी की तीसरी परत होती है, ठीक है, पृथ्वी की तीसरी परत कौन सी होती है? कोर। इसको भी दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। इसका पहला भाग जो है ये ऊपरी कोर कहलाता है और दूसरा भाग जो है ये निचला कोर कहलाता है, ठीक है। तो ऊपरी कोर और निचली कोर को कौन सी रेखा विभाजित करती है? लेहमेन असंबद्धता, ठीक है। यहाँ पर ये रेखा होती है। तो दोस्तों ये सारे फैक्ट पूछे जाते हैं, यदि आप चाहें तो इन फैक्टों को नोट डाउन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम एवं मुहाना दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित हों। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन में एक कंडीशन लगाई गई है, तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी।
तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए जो गोदावरी नदी है इसका उद्गम महाराष्ट्र से होता है, ठीक है, और महाराष्ट्र के त्र्यंबक गांव से इसका उद्गम होता है। यदि हम बात करें कि जो गोदावरी रिवर है इसकी टोटल लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, ठीक है। और देखिए मैं आपको बताऊं कि भारत की सबसे लंबी नदी तो गंगा है, ठीक है, भारत की सबसे लंबी नदी तो गंगा है, लेकिन ये जो गंगा नदी है ना, ये भारत के साथ साथ में नेपाल और बांग्लादेश में भी प्रभावित होती है, ठीक है। और यहाँ पर कंडीशन लगाई गई थी कि जिस नदी का उद्गम एवं मुहाना दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित हों। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, बराह मेहर कौन थे? तो जो बराह मेहर हैं ये फेमस खगोलविद थे। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। कौन थे? ये खगोलविद थे और इन्होंने खगोल शास्त्र पर दो फेमस ग्रंथों की रचना भी की है, ठीक है। और ये ग्रंथ इनके पूछे भी जाते हैं। तो इनका एक ग्रंथ है बृहत संहिता और दूसरा इनका ग्रंथ है पंच सिद्धांतिका, ठीक है। जो बृहत संहिता है इसमें जो है इन्होंने ग्रहों की गति के बारे में लिखा है, ग्रहणों के बारे में लिखा है, वर्षा आदि के बारे में लिखा है, ठीक है। और जो पंच सिद्धांतिका है इसमें इन्होंने ग्रहों और नक्षत्रों के समय और स्थिति का वर्णन किया है। कहने का मतलब ये है कि इनकी जो दोनों ग्रंथ हैं ना, ये खगोल शास्त्र पर ही लिखे गए हैं और ये फेमस खगोलविद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल में किस उपग्रह में जीवन की संभावना विद्यमान है? तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, उपग्रह पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए जो यूरोपा है, ठीक है, यूरोपा बृहस्पति का एक उपग्रह है और इसमें ऐसे गुण पाए गए हैं कि इसमें जीवन की संभावना है और अभी तक खोजे गए उपग्रहों में से यूरोपा ही एक ऐसा उपग्रह है जिसमें जीवन की संभावना विद्यमान है, तो इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पुस्तक पुराने पन्नों का एक समूह यानी कि a bunch of old letter के लेखक कौन है? तो एक पुस्तक है a bunch of old letter और इसके लेखक हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जो पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं ये हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे और इनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर हम हर साल चौदह नवंबर को, कब? चौदह नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है और इतनी तो क्षमता आपके पास है कि आप क्वेश्चन को पढ़ के, क्वेश्चन को देख के ही समझ जाते हैं कि क्वेश्चन किस लेवल का है। मौलिक अधिकारों के संचालन को निलंबित करने की शक्ति किसके पास है? तो मौलिक अधिकारों के संचालन को निलंबित करने की शक्ति जो है ये राष्ट्रपति के पास है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए देश में जब आपातकाल लगता है, आपातकाल भी कौन लगाता है? राष्ट्रपति लगाता है, ठीक है। तो देश में राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति जो है ये मौलिक अधिकारों को निलंबित कर सकता है। राष्ट्रपति जितने भी हमारे मौलिक अधिकार हैं अनुच्छेद बारह से लगाकर अनुच्छेद पैंतीस तक, ठीक है, सभी मौलिक अधिकारों को निलंबित कर सकता है। लेकिन अनुच्छेद बीस और अनुच्छेद इक्कीस में जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं इनको राष्ट्रपति निलंबित नहीं कर सकता, ठीक है।
दो मौलिक अधिकार हैं जो अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 में दिए गए हैं, इनको राष्ट्रपति निलंबित नहीं कर सकता, बाकी सभी को कर सकता है। तो अनुच्छेद 20 में क्या दिया गया है? तो अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण किया गया है, ठीक है, कि यदि आप पे कोई अपराध लगा है तो आप दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण कर सकते हैं, ये अधिकार निलंबित नहीं होता। और अनुच्छेद 21 में क्या है? तो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है, ठीक है। तो ये जो दो मौलिक अधिकार हैं अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 के तहत दिए जाते हैं, इनको किसी भी कंडीशन में निलंबित नहीं किया जा सकता, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 12 क्वेश्चन है, आपातकाल के समय मूल अधिकारों के निलंबन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आपातकाल के समय जो मूल अधिकार हैं उनको निलंबित कर सकता है राष्ट्रपति, मैं अभी आपको बता चुका हूं। और यह प्रावधान लिया गया है जर्मनी के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तत्काल सकल निपटान की व्यवस्था करता है? तो तत्काल सकल निपटान की व्यवस्था करता है आरबीआई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा, तत्काल सकल निपटान। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। क्या बोलते हैं? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट इसको हम बोलते हैं, ठीक है। इसको शॉर्ट में बोलते हैं आरटीजीएस। तो ये भी आपको याद रखना है। यह प्रणाली जो है 2013 में शुरू की गई थी और इसकी देखभाल कौन करता है? तो आरबीआई जो है इसकी देखभाल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से अधिवर्ष यानी कि लीप ईयर का जनक किसे माना जाता है? तो लीप ईयर का जनक माना जाता है जूलियस सीजर को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। जो जूलियस सीजर हैं ये 46 ईसा पूर्व, कब? ये 46 ईसा पूर्व एक कैलेंडर लाए थे और उस कैलेंडर में लीप ईयर की व्यवस्था की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो भारतीय सिविल सेवा में शामिल होने वाले पहले भारतीय थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा, ठीक है। इनका चयन कब हुआ था भारतीय सिविल सेवा में? तो इनका चयन हुआ था अठारह में, ठीक है। और ये कौन थे? तो ये रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो न्यूनतम मजदूरी अधिनियम लागू किया गया था 1948 को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जो न्यूनतम मजदूरी अधिनियम है ये क्या है? तो भारत की संसद द्वारा पारित एक श्रम कानून है जो कुशल तथा अकुशल श्रमिकों को दी जाने वाली मजदूरी का निर्धारण करता है, ठीक है। और ये कब लागू किया गया था? तो ये 1948 में लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 16 क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? तो पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए जो है राष्ट्रीय विकास परिषद की स्वीकृति आवश्यक है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा, राष्ट्रीय विकास परिषद के अनुमोदन के बाद ही पंचवर्षीय योजनाएं क्रियान्वित होती हैं, ठीक है। यहाँ पर बात हुई है राष्ट्रीय विकास परिषद की, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। कब? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना की गई थी। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो जो तत्कालीन प्रधानमंत्री हैं वही राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर सत्रह क्वेश्चन है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना यानी कि इसको शॉर्ट में केसीसी भी कहा जाता है। तो केसीसी योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो केसीसी योजना जो है ये उन्नीस सौ अंठानवे में शुरू की गई थी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें क्या होता है? तो इसमें किसानों को आसानी से और कम कम ब्याज दर पर लोन मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर अठारह क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष में हुई थी? तो जो भोपाल गैस त्रासदी है ना, ये उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा उन्नीस सौ चौरासी। और आपको डेट भी याद रखना है, ठीक है। डेट थी दो तीन दिसंबर, यानी कि दो दिसंबर की रात थी और तीन दिसंबर का सुबह था, ठीक है। तो दो तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में यूनियन कार्बाइड नामक कंपनी में, ठीक है, यूनियन यूनियन कार्बाइड नामक कंपनी के कारखाने में मिथाइल आइसोसाइनाइड नामक जहरीली गैस, इस गैस का नाम भी आपको याद रखना है, कौन सी गैस का रिसाव हुआ था, तो मिथाइल आइसोसाइनाइड, ठीक है। इसका फॉर्मूला भी आपको याद रखना है, इसका फॉर्मूला होता है C two H three N O two, ठीक है। ये फॉर्मूला आप चाहें तो लिख सकते हैं क्योंकि ये फॉर्मूला पूछा जाता है, ठीक है। इस ये जो गैस का रिसाव हुआ था इसमें क्या हुआ था, तो इसमें बहुत बड़ी त्रासदी हुई थी और लगभग मैं आपको बता दूं कि ये सरकारी आंकड़े थे, लगभग पंद्रह हज़ार लोगों की मौतें हो गई थी, ठीक है, और कई लोग शारीरिक विकलांग हो गए थे, ठीक है, अपंग हो गए थे। ये तो सरकारी आंकड़े थे कि पंद्रह हज़ार लोगों की मौत हो गई थी, लेकिन वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा जानें गई थी, ठीक है। तो सारे फैक्ट आपको याद रखना है। मोस्टली जो फॉर्मूला है, ठीक है, ये जो केमिकल फार्मूला है इस गैस का, ये आपको याद रखना है, और गैस का नाम जो है मिथाइल आइसोसाइनाइड, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर उन्नीस क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पुस्तक हाफ गर्लफ्रेंड के लेखक कौन थे? तो जो पुस्तक है हाफ गर्लफ्रेंड, इसके लेखक थे चेतन भगत। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और यहाँ पर हम बात करें यदि खुशवंत सिंह की, तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, ये भी पूछी जाती है कि ट्रेन टू पाकिस्तान, ठीक है, ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक किसने लिखी थी? तो खुशवंत सिंह ने लिखी थी। और महात्मा गांधी की पुस्तक कौन सी है? माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ। और जो जवाहरलाल नेहरू हैं, इनकी भी एक फेमस पुस्तक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। तो सारे फैक्ट याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर बीस क्वेश्चन है, पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो पुरुषों की नसबंदी को कहा जाता है वैसेक्टोमी। क्या कहा जाता है? वैसेक्टोमी कहा जाता है पुरुषों की नसबंदी को। और यहाँ पर बात हुई है ट्यूबेक्टोमी की, तो जो महिलाओं की नसबंदी होती है इनको ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है डेमोग्राफी, तो डेमोग्राफी क्या होता है? तो जनसंख्या के अध्ययन को डेमोग्राफी कहा जाता है। तीनों फैक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नंबर 21 क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के बाद कहाँ लोकसभा सीटें सर्वाधिक हैं? तो सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें कहाँ पर हैं? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो 80 सीटें हैं। इसके बाद सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ पर हैं? इसके बाद सबसे ज़्यादा सीटें जो हैं महाराष्ट्र में हैं, ठीक है। और महाराष्ट्र में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो 48 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 22 क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य की प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो मौर्य साम्राज्य की जो मुद्रा चलती थी उसका नाम था पण। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और हम बात करें यदि अब यहाँ पर मौर्य वंश की कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था, तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है ये मौर्य वंश का संस्थापक था। और मौर्य वंश का अंतिम शासक भी पूछा जाता है कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था, तो बृहद्रथ, ठीक है। बृहद्रथ जो है ये मौर्य वंश का अंतिम शासक था। संस्थापक तो मोस्टली सभी लोगों को याद होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य था, लेकिन हमें अंतिम शासक भी याद रखना है क्योंकि क्वेश्चनों की अब प्रकृति बदल गई है, थोड़े से क्वेश्चन कठिन पूछे जाने लगे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर तेईस क्वेश्चन है, ब्राह्मी लिपि को किसने स्पष्ट किया? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो ब्राह्मी लिपि को स्पष्ट किया था जेम्स प्रिंसेस ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि को स्पष्ट पढ़ने का श्रेय किसको दिया जाता है? जे जेम्स प्रिंसेस को ही दिया जाता है, ठीक है। और ये जेम्स प्रिंसेस कौन था? तो ये जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का एक अधिकारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक अपने अभिलेखों में प्रायः किस नाम से संदर्भित है? तो जो अशोक है ये प्रायः सभी अभिलेखों में उसे प्रियदर्शी कहा जाता है, ठीक है। अशोक को प्रायः सभी अभिलेखों में प्रियदर्शी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो प्रियदर्शी है इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है देवताओं का प्रिय राजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? काफी प्यारा क्वेश्चन है। तो महात्मा गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था सुभाष चंद्र बोस ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ से कुछ और क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो महात्मा गांधी जी हैं इनको महात्मा की उपाधि किसने दी? तो इनको महात्मा की उपाधि दी थी गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने। किसने? गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने इनको महात्मा की उपाधि दी थी, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं इनको गुरुदेव की उपाधि किसने दी? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी थी महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि हम ऐसा याद कर सकते हैं कि यहाँ रविन्द्रनाथ टैगोर ने बोल दिया कि गांधी जी आप महात्मा हो, तो यहाँ से गांधी जी ने भी बोल दिया कि आप भी गुरुदेव हो, ठीक है। ऐसा याद करने के लिए हमें लॉजिक लगाना है। और यहाँ पर बात हुई है सुभाष चंद्र बोस की, ठीक है। तो सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा जाता है, ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहा जाता है। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो सुभाष चंद्र बोस हैं, ठीक है, इनको नेताजी की उपाधि किसने दी थी, ठीक है। इनको नेताजी की उपाधि दी थी एडोल्फ हिटलर ने। ये फैक्ट कई बार पूछा जाता है, ठीक है, कि जो सुभाष चंद्र बोस हैं इनको नेताजी की उपाधि किसने दी थी, तो एडोल्फ हिटलर ने दी थी, ठीक है। तो ये एडोल्फ हिटलर का नाम भी आपको याद रखना है और यदि कुछ फैक्ट कुछ लगते हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है इनको, इनको आप नोट डाउन जरूर कर लिया करें। तो थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक है, आपको बताना है। आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में या फिर उसके आंसर के बारे में या फिर महावीर स्वामी के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक बार जो चीज़ें आप लिख देते हैं वो लाइफ में कभी नहीं भुला पाते। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को कम से कम अपने पाँच दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबा लें, ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और इसी प्रकार के हम लगातार अभी तक जो 1000 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है उसके 25 पार्ट अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। हर हर वीडियो में 25 क्वेश्चन होते हैं, तो 25 पार्ट जो हैं ये अपलोड हो चुके हैं। यदि आपको देखना है तो हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करके देख सकते हैं, ठीक है। सभी जो वीडियो मैंने बनाए हैं सभी वीडियो में बिल्कुल ऐसे ही डिटेल वाइज एक्स्ट्रा फैक्ट के माध्यम से आपको समझाया गया है। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।